नमस्कार, मैं रोहित, आप देख रहे हैं biharikalam। अभी अनिश्चितकालीन धरना पे किसानों के बीच पूर्व विधायक, प्रदेश प्रवक्ता विपक्ष की भूमिका में बिहार में हैं, मनोज शर्मा जी हैं। आप किसानों के बीच में आए हैं, आपसे इनकी उम्मीद है, इनकी उम्मीद पर क्या लगता है कि इनकी मांग पूरी हो पाएगी?
देखिए, मांग तो बिल्कुल जायज़ मांग है और किसान जब से ये परियोजना चालू हुई उन्नीस सौ पंचानवे से, तो किसानों को पूरी वस्तु स्थिति की जानकारी आज तक के कई सरकारें आई और गई, तो उस सरकार के अधिकारियों के माध्यम से किसानों को पूर्ण रूपेण मार्गदर्शन ऐसा कुछ नहीं मिला है, इसलिए असमंजस की स्थिति में किसान है। 2007-8 से ये प्रक्रिया चालू हुई और पुनः 2013 में नया भूमि अधिग्रहण बिल भी आया और आज भी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इस दरमियान पिछले 25-30 वर्षों से किसान अपने इस ज़मीन पे खेती-बाड़ी करते आ रहे हैं, खरीद बिक्री करते आ रहे हैं, उसका लगान कट रहा है, रसीद कट रही है। और सरकार का ये कहना है, मैंने अभी भू अर्जन कार्यालय अरवल का नोटिस देखा तो उसमें उनका कहना है कि आपके द्वारा बार-बार नोटिस दिया गया किसानों को और उपस्थित नहीं हुए, तो ये नई नोटिस का तामील किया गया है फरवरी 2023 में। और किसान, मैंने जो उस नोटिस में जो मुआवजा का दर देखा वो भी 2013 के पहले का है, तो ये तो घोर अन्याय है। और manjhiyawan ग्राम के नेतृत्व में पूर्व में भी किसानों के द्वारा कई आंदोलन किए गए और ये पंडित यदुनंदन शर्मा की भूमि रही है। और स्वामी सहजानंद जी के द्वारा जब राष्ट्रव्यापी किसान आंदोलन की शुरुआत हुई थी, वो संभवतः भारत के इतिहास में पहला किसान आंदोलन था और जिसका प्रमाण ये मिलता है कि उसके बाद कई भूमि सुधार कार्यक्रम सरकारों के द्वारा चलाया गया था। तो आज पुनः manjhiyawan से ये आवाज़ उठनी चालू हुई है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें किसान और मजदूरों के हित की बात है और संभवतः ये धरना के माध्यम से हम लोग किसानों की बात को सरकार में पक्ष हो या विपक्ष को पहुंचाने का कार्य करेंगे और सरकार की संवेदनशीलता को झकझोरेंगे और ये चाहेंगे कि किसानों का जो समस्या है, किसान जिन कारणों से सशंकित हैं, उसका निदान हो, उसका निरावरण हो और किसानों के सामने में एक वस्तु स्थिति स्पष्ट रूप से रखा जाए ताकि ये असमंजस का जो ये जो, जो दुविधा की जो ये घड़ी है उसमें वो सही निर्णय ले सके।
आप विपक्ष की भूमिका में अभी आश्वस्त करते हैं कि इनकी मांग जब विधानसभा के माध्यम से हो या जिस क्षेत्र से हो, आप उनकी मांगों को कर पूरा
विपक्ष की भूमिका ही नहीं, मैं यहीं का हूँ, तो इसलिए मेरी भूमिका विपक्ष या विपक्ष की नहीं होती है।
जी जी बिल्कुल।
मैं किसानों के साथ, चाहे हमारे पक्ष की सरकार रहे चाहे हमारे विपक्ष की सरकार रहे, वो मायने नहीं रखता है।
जी।
मायने यहाँ किसानों की जो मांग है वो रखता है। मैं किसानों की मांग के साथ में हमेशा रहूँगा।
बिल्कुल। आप देखते रहिए Bihari kalam, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो और यूट्यूब सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।